कई बार यूं भी देखा है ये जो मन की सीमा रेखा है।
वो एक क्रांतिकारी कम्युनिस्ट नेता थे, लेकिन लगातार हिट कमर्शियल फिल्में देने वाले डायरेक्टर भी थे।
रिम झिम गिरे सावन, सुलग सुलग जाए मन।
वो बंगाली परिवार से थे, लेकिन पैदा हुए राजस्थान में, पढ़ाई की यूपी में और अपनी कला का जौहर दिखाया मायानगरी मुंबई में।
गोरी तेरा गांव बड़ा प्यारा, मैं तो गया मारा आके यहाँ रे।
इतने के बावजूद वो हिंदी के साथ साथ बांग्ला फिल्मों के भी सफल निर्देशक व लेखक बने। उन्होंने सिनेमा ही नहीं, छोटे पर्दे यानी टीवी पर भी ऐसे अनोखे धारावाहिक बनाए जिन्होंने समाज का ट्रेंड बदल कर रख दिया।
इसका मतलब है कि ये प्रोड्यूसर आपके नाम का और आपकी तस्वीर का नाजायज फायदा उठा रहा है।
हम्म, ये तो मैं भी सोच रहा हूँ।
जी हाँ, बात हो रही है वर्सेटाइल प्रोड्यूसर, डायरेक्टर, राइटर और T V serial maker Basu Chatterjee की, जिन्होंने अपने लंबे फिल्म और टीवी करियर में मध्यम वर्ग के दर्शकों के दिलों पर राज किया था।
श्याम रंग रंगा रे, हर पल मेरा रे।
लेकिन क्या आप जानते हैं कि फिल्मों में आने से पहले उन्होंने कॉलेज में लाइब्रेरियन और फिर लंबे अरसे तक अखबार में कार्टूनिस्ट की नौकरी की थी।
अब क्या बताऊं, नौकरी के चक्कर में मारा मारा फिर रहा था। कल ही फिर जाना है। कल?
कुछ बताओगे भी कि चले आए कल मुन्नी जाएगी? ऐसी क्या आफत आ पड़ी है निपुते पर?
क्या आपको पता है कि उन्होंने धर्मेंद्र, अमिताभ बच्चन से लेकर राजेश खन्ना और देव आनंद तक को अपना स्टारडम छोड़कर जनसाधारण का एक्टर बनने पर मजबूर कर दिया था।
इस तरह आपकी क्लास में शोर मचता रहेगा तो मैं क्लास कैसे लूंगी?
जी, संस्कृत पढ़ाते वक्त उच्चारण पर विशेष ध्यान देना पड़ता है और फिर कालिदास पढ़ाते वक्त।
आपको ख्याल रखना चाहिए, पास ही में एक दूसरी क्लास भी है जहां कोई जरूरी विषय पढ़ाया जा रहा है। आपका कालिदास नहीं।
मेरा कालिदास? कालिदास तो सबका है।
जानेंगे और भी बहुत कुछ, बस बने रहिए हमारे साथ। दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं drama series indian और मैं हूं अभिषेक आनंद।
ये जीवन है, इस जीवन का।
बासु चटर्जी को कला फिल्मों का निर्देशक कहा जाता था तो उन्हें ऐतराज होता था। यदि उन्हें कमर्शियल सिनेमा का डायरेक्टर कहा जाए तो भी उन्हें आपत्ति होती थी।
यही है, यही है यही है रंग रूप।
दरअसल वे साठ सत्तर के दशक के मध्यमार्गी सिनेमा के हम सफर रहे हैं।
रजनीगंधा फूल तुम्हारे महके यूं ही जीवन में।
बासु चटर्जी की पैदाइश राजस्थान के अजमेर शहर में दस जनवरी उन्नीस सौ तीस को हुई थी। पिता रेलवे में मुलाजिम थे तो उनके साथ फिर मथुरा जाना हुआ। मथुरा और आगरा में उनकी पढ़ाई लिखाई हुई। यहीं लेखक राजेंद्र यादव और कवि शैलेंद्र से दोस्ती हुई। दोनों फिल्मकार बासु चटर्जी के फिल्मी सफर के आरंभिक साथी बने। राजेंद्र यादव की कहानियों पर कई फिल्में बनी, जबकि कवि शैलेंद्र मशहूर गीतकार बने। फिल्में देखने का शौक मथुरा में ही जागा था और शायद ही कोई फिल्म छूटी थी। बड़े होने पर मन के किसी कोने में फिल्मों के बीज पड़ गए थे, जिन्हें अंकुरित होने में पंद्रह सालों का समय लगा।
भैया के इम्तिहान तो खत्म हो गए हैं, अब करना ही क्या है।
ऊपर क्यों बुलाया बिना बात को?
भैया, हमें इस इतवार को सिनेमा ले चलो।
अभी तो देर है इतवार में।
मथुरा से ग्रेजुएशन करने के बाद बासु आजीविका की तलाश में मुंबई पहुंचे। वहां एक मिलिट्री स्कूल में लाइब्रेरियन की नौकरी मिली। पैर टिकाने की जगह मिलने के बाद अरमानों के पंख निकलने शुरू हुए। बासु चटर्जी का संपर्क ब्लिट्ज के संपादक से हुआ और वे वहां पर पॉलिटिकल कार्टूनिस्ट हो गए। रेणु ने इसी कार्टूनिस्ट की बांकी निगाह का उल्लेख अपनी शूटिंग रिपोर्ट में किया था। ब्लिट्ज वही टैबलॉइड था जिसे रुस्तम खुर्शीदजी करंजिया ने शुरू किया था। यहाँ चटर्जी साहब ने पंद्रह सालों से भी अधिक समय तक काम किया। इसी दौरान एक बार उन्हें सन उन्नीस सौ छियासठ में रिलीज हुई फिल्म तीसरी कसम में निर्देशक बासु भट्टाचार्य के सहायक के तौर पर काम करने का मौका मिला। उस फिल्म में राज कपूर और वहीदा रहमान कलाकार थे।
दुनिया बनाने वाले क्या तेरे मन में समाई,
उस फिल्म ने बाद में सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म का राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार भी जीता।
काहे को दुनिया बनाई तूने।
तब से उन्होंने फिल्म निर्देशक बनने का फैसला कर लिया। उन्हें उन्नीस सौ अड़सठ में रिलीज हुई बहुचर्चित फिल्म सरस्वती चंद में भी इसके निर्देशक गोविंद सरैया का सहायक बनने का अवसर मिला।
चंदन सा बदन चंचल चितवन, धीरे से तेरा ये।
आखिरकार उन्होंने उन्नीस सौ उनहत्तर में सारा आकाश जैसी फिल्म के साथ बतौर निर्देशक अपने करियर की शुरुआत की। दरअसल उन्नीस सौ छियासठ में ब्लिट्ज के प्रकाशक बी के करंजिया एंड कंपनी के सहयोग से फिल्म फाइनेंस कॉरपोरेशन की स्थापना हुई तो उन्हें समानांतर सार्थक नई लहर के सिनेमा की पहली फिल्म सारा आकाश बनाने का निमंत्रण मिला।
मधुभरी फिजाओं में।
ये फिल्म उनके पुराने मित्र और हिंदी कथाकार राजेंद्र यादव की कहानी पर आधारित थी।
कह रहा था कल की पिक्चर कैसी लगी आपको?
पिक्चर तो घर आके हुई, अम्मा जी मुंह फुलाए बैठी हुई थी।
अब कोई दिन रात कहाँ तक पिसे, दो महीने में एक पिक्चर देखने गए, इसमें भी अगर वो नाराज हो तो कोई क्या करे।
सत्यजीत रे से प्रभावित होने के कारण बासु चटर्जी ने फिल्म के कलात्मक पक्ष पर अधिक ध्यान दिया। नतीजा ये रहा कि फिल्म तो उम्दा बनी, मगर टिकट खिड़की पर मार खा गई। लेकिन इस फिल्म ने बासु चटर्जी को एक बेहतर फिल्मकार के रूप में स्थापित कर दिया। इसके बाद उन्होंने कई हिंदी और बंगला फिल्मों का निर्देशन किया है। कहते हैं उन्हें फिल्मकार बनने का विचार इसलिए आया कि उन्होंने मुंबई में फिल्म फोरम नाम से फिल्म सोसाइटी की स्थापना की। सोसाइटी आंदोलन के जरिए दुनिया भर के सिनेमा से उनका नजदीकी रिश्ता बना। सत्तर व अस्सी के दशक में बासु चटर्जी ने हिंदी सिनेमा को ऐसी फिल्में दी जिन्होंने इंडस्ट्री के कई आयामों को बदल दिया। बासु चटर्जी की फिल्मों की फहरिस्त बहुत लंबी है। उनकी फिल्में शहरी क्षेत्र के अक्सर मध्यम वर्गीय परिवारों की हल्की फुल्की कहानियों से जुड़ी होती थी, जिनमें वैवाहिक और प्रेम संबंधों पर ध्यान केंद्रित किया जाता था। सन उन्नीस सौ इकहत्तर में ताराचंद बड़जात्या की फिल्म पिया का घर में उनका निर्देशन देखने लायक था।
ये जुल्फ कैसी है, जंजीर जैसी है।
इस फिल्म के डायलॉग्स भी उन्होंने ही लिखे थे।
बड़ी जल्दी नींद आती है आप तुम्हें।
अपने राम को जागने की आदत ही कहाँ है। शादी से पहले तो बाहर सोते थे गैलरी में, आठ बजे से ऊँघने लगते थे। कोई आए या जाए, शोर मचाए, अपनी बला से।
फिल्म सुपरहिट रही और सत्तर व अस्सी के दशक के दौरान वह मध्यम सिनेमा या मध्य सिनेमा के नाम से जाने जाने वाली फिल्मों से जुड़ गए। सन उन्नीस सौ चौहत्तर में आई फिल्म रजनीगंधा में उन्होंने साबित कर दिखाया कि फिल्में स्टार वैल्यू से नहीं बल्कि कहानी और निर्देशन के दम पर चलती हैं।
ओ जाने मन जाने मन तेरे दो नयन, चोरी चोरी लेके गए देखो मेरा मन।
यह एक साधारण सी प्रेम कहानी है, क्षणभंगुर घटनाएं हैं जो कभी भी किसी के साथ भी घट सकती है और व्यक्ति के जीवन को कहीं से कहीं ले जाकर छोड़ सकती है। रजनीगंधा खत्म होने पर दर्शक की कई जिज्ञासाएं जागती हैं और वह अनेक सवाल लेकर घर लौटता है। इस फिल्म का स्क्रीन प्ले और इसके डायलॉग्स दोनों ही बासु चटर्जी ने ही लिखे थे।
सूरी, लगता है तुम कुछ ज्यादा ही सोच में पड़े हो। ऐसी कोई बात नहीं है, मेरी और दीपा की शादी होने वाली है।
ये तो बड़ी खुशी की बात है।
अरे अरे शादी की धमकी तुम साल भर से दे रहे हो। <laughs>
अभिनेता अमोल पालेकर को हिंदी मराठी सिनेमा का हीरो बनाने का श्रेय एक हद तक बासु चटर्जी को ही जाता है। साधारण से चेहरे मोहरे वाले इस अभिनेता को फिल्म रजनीगंधा में उन्होंने फुल स्लीव की शर्ट और ऑफिस स्कर्ट जैसे पैंट और जूतों में पर्दे पर पेश किया तो मध्यम वर्ग के दर्शकों ने तालियों की गूंज से सिनेमाघर भर दिया।
बहुत नाराज हो क्या?
मुझे क्या करना है नाराज होकर,
देखो सिर्फ साढ़े पांच बजे हैं।
Hrishikesh Mukherjee, गुलजार और सई परांजपे की तरह ही बासुदा ने भी मध्यमार्गी सिनेमा को आगे बढ़ाया है। इन तमाम निर्देशकों ने भारत के मध्यम वर्ग को अपनी फिल्मों का आधार बनाया। नतीजा ये निकला कि उन्हें इस वर्ग के दर्शकों का भरपूर समर्थन भी मिला। बासु चैटर्जी ने अपनी कई साधारण फिल्मों में बड़े सितारों का भी निर्देशन किया, लेकिन इन अभिनेताओं को इससे पहले ऐसी भूमिकाओं में कभी देखा गया नहीं था। सन उन्नीस सौ चौहत्तर में ही रिलीज हुई फिल्म उस पार में विनोद मेहरा के साथ मौसमी चटर्जी को देखना एक अनोखा एहसास रहा।
अच्छा, गुलबदन का मतलब क्या होता है?
क्यों?
जब भी मेरे बाल बिखर कर मेरे मुंह पर आते हैं तो भैरव कहता है कि मैं गुलबदन जैसी लगती हूँ। <laughs>
गुलबदन एक बहुत ही खूंखार जानवर का नाम है।
उन्नीस सौ छिहत्तर में रिलीज हुई फिल्म चितचोर में ताराचंद बड़जात्या ने फिर उन्हें आजमाया और परिणाम शानदार रहा।
आज से पहले, आज से ज्यादा खुशी आज तक नहीं मिली।
ये फिल्म एक बंगाली कहानी पर आधारित थी और इसने भी बॉक्स ऑफिस पर लोकप्रियता के नए कीर्तिमान खड़े किए।
तू जो मेरे सुर में सुर मिला ले, संग गा ले,
बासु चटर्जी की फिल्में संगीत प्रधान होती थी और उनके फिल्मांकन में उनका जादू देखने लायक होता था।
तो जिंदगी हो जाए सफल।
बासु चटर्जी ने कार्टूनिस्ट होने के नाते अपने रेखांकनों के जरिए गरीबी, भूखमरी, बेरोजगारी और भ्रष्टाचार पर खूब तीखे प्रहार किए, लेकिन इन समस्याओं को अपनी फिल्मों के फ्रेम में कभी शामिल नहीं किया। उन्होंने मध्यम वर्ग के जीवन में सुख तथा सुकून देने वाले पलों को अपनी फिल्मों के माध्यम से तलाशा था।
कोई रोको ना दीवाने को।
उन्होंने स्वामी, खट्टा मीठा, चक्रव्यूह, जीना यहाँ, बातों बातों में, अपने पराए और प्रियतमा जैसी फिल्मों का निर्देशन किया था।
तू जो बोले हाँ तो हाँ, तू जो बोले ना तो ना।
उनके निर्देशन में जितेंद्र और नीतू सिंह सन उन्नीस सौ सतहत्तर में आई फिल्म प्रियतमा में एक अलग ही रूप में दिखे।
मैं जो बोलूं हाँ तो हाँ, मैं जो बोलूं ना तो ना।
ये बासु चैटर्जी के निर्देशन का ही कमाल था कि नीतू सिंह सन उन्नीस सौ अठहत्तर में आई फिल्म चक्रव्यूह में राजेश खन्ना के साथ एक बिल्कुल अलग अंदाज में नजर आई।
शादी करने से प्यार कम हो जाता है।
शादी करने के बाद ही।
उन्नीस सौ अठहत्तर में ही बासु चटर्जी ने अपनी कॉमेडी फिल्म खट्टा मीठा में दो परिवारों को इस अंदाज में उतारा कि दर्शक हंसते हंसते लोटपोट हो गए।
ये जीना है अंगूर का दाना,
इस फिल्म में अशोक कुमार, राकेश रोशन और बिंदिया गोस्वामी जैसे कलाकारों ने उनके निर्देशन में जानदार अभिनय किया था।
कुछ कच्चा है, कुछ पक्का है, कुछ कच्चा है, कुछ पक्का है।
जितना खाया मीठा था जो हाथ न आया खट्टा है।
Basu Chatterjee के बारे में कहावत मशहूर थी कि उन्होंने कभी भी किसी फिल्म स्टार की इमेज को किरदार पर हावी होने नहीं दिया, चाहे धर्मेंद्र हो या अमिताभ या फिर राजेश खन्ना, उनके निर्देशन में किसी भी स्टार का स्टारडम कहानी पर हावी नहीं हुआ। सन उन्नीस सौ अठहत्तर में उन्होंने रोमांटिक कॉमेडी फिल्म दिल लगी में धर्मेंद्र और हेमा मालिनी को पर्दे पर उतारा तो दोनों अदाकारों ने ऐसा नेचुरल अभिनय किया जो उन्होंने शायद ही पहले किया हो।
वाह, यदि आप प्रसन्न चित्र हैं तो हमारे कालिदास की कल्पना शकुंतला।
आप पढ़ा क्या रहे हैं?
जी मैं शर्मिंदा हूं, हमारी छात्राएं रस और रसायन का अंतर नहीं समझती।
सन उन्नीस सौ उन्यासी में आई रोमांटिक ड्रामा फिल्म मंजिल में बासुदा के निर्देशन में अमिताभ बच्चन भी अपनी एंग्री यंग मैन की इमेज से बाहर निकलकर मौसमी चटर्जी से इश्क लड़ाते दिखे तो दर्शकों ने दांतों तले उंगलियां दबा ली।
रिम झिम गिरे सावन, सुलग सुलग जाए मन।
सन उन्नीस सौ उन्यासी Basu Chatterjee साहब के लिए एक यादगार साल रहा, क्योंकि उस साल उनकी एक के बाद एक करके छह फिल्में रिलीज हुई, जिनमें मिथुन चक्रवर्ती व बिंदिया गोस्वामी की प्रेम विवाह, हेमा मालिनी व गिरीश कर्नाड की रत्नदीप और अमोल पालेकर व टीना मुनीम की बातों बातों में शामिल थी।
उठे सबके कदम, देखो रम पम पम, आज ऐसे गीत गाया करो, कभी खुशी कभी गम।
अगले साल यानी सन उन्नीस सौ अस्सी में उन्होंने टीना मुनीम को फिर आजमाया और एक नए अंदाज में पेश किया देव आनंद के साथ फिल्म मन पसंद में।
सारे ग म प म ग रे सा ग सा ग रे ग म प म ग रे सा रे प रे प प द रे सा नि द प म म द।
उन्होंने हिंदी और बंगाली भाषा में करीब चालीस फिल्मों का निर्देशन किया। इनमें से कुछ फिल्मों के संवाद और कुछ के तो स्क्रीन प्ले भी उन्होंने ही लिखे। कुछ फिल्में उन्होंने प्रोड्यूस भी की। वो बुराई में से अच्छाई निकालने के लिए हमेशा बेचैन दिखाई दिए। उनके पात्र गंदी बस्तियों में साधारण सा जीवन जीते जरूर हैं, मगर वे अपने हर हाल में खुश हैं। अभावों से घिरी जिंदगी में वे आनंद प्राप्त करने के रास्ते खोज लेते हैं।
कोई रोको ना दीवाने को।
ऋषिकेश मुखर्जी की तरह उनकी फिल्मों में भी खलनायक प्राय नदारद रहता था।
Basu Chatterjee की फिल्मों में कॉमेडी के साथ सटायर का जोरदार तड़का भी रहता था। इसके पीछे शायद कारण ये रहा कि वे अपने करियर के आरंभ में कार्टूनिस्ट और इलस्ट्रेटर रहे थे। उनकी कुछ फिल्में बॉक्स ऑफिस पर सफल नहीं भी रही, लेकिन उनकी रिलीज के समय समीक्षकों ने उनकी काफी प्रशंसा की। ब्रिटिश फिल्मकार अल्फ्रेड हिचकॉक और उनके सिनेमा से बासु चटर्जी काफी प्रभावित थे। दर्शकों को फिल्म देखते समय हास्य व्यंग्य का एक जोरदार झटका देना उनकी अपनी स्टाइल रही है। इसके साथ ही अपनी फिल्म में किसी ऐरे गहरे किरदार की वेशभूषा में वो पल दो पल के लिए पर्दे पर आते रहे। हिचकॉक भी ऐसा करते थे। आगे चलकर शोमैन सुभाष घई ने भी ये फॉर्मूला अपनाया था।
पालकी में होके सवार चली रे, मैं तो अपने साजन की।
बासु चटर्जी ने दूरदर्शन के लिए भी बेहतरीन काम किया था। उन्नीस सौ पचासी में दूरदर्शन पर प्रसारित सीरियल रजनी दर्शकों में इतना लोकप्रिय हुआ कि ये एक प्रकार से एक आंदोलन बन गया।
लड़की है एक नाम रजनी है।
प्रिया तेंदुलकर जैसी हिम्मत वाली नायिका के जरिए देश के तमाम उपभोक्ताओं को सावधान करने वाला ये धारावाहिक बेमिसाल था।
लेकिन एक आदमी को पकड़ने से क्या होगा? ऐसे कई लोग हैं जो इश्तिहार देते हैं इस तरह के और कई नौजवानों से पैसे ऐंठ कर फिल्मों में काम देने के झूठे प्रॉमिस देते हैं। इन सब का इलाज करना पड़ेगा ना।
मनोहर श्याम जोशी लिखित कक्काजी कहिन में राजनीतिक भ्रष्टाचार और नेताओं का दोगला चरित्र उजागर किया गया था।
Brain is bigger than buffalo, but money is bigger than both.
दर्पण धारावाहिक भारतीय भाषाओं की श्रेष्ठ कहानियों का गुलदस्ता था। उनका बहुचर्चित जासूसी टीवी सीरियल ब्योमकेश बख्शी अपने समय में बेहद लोकप्रिय हुआ था। पारंपरिक जासूसी सीरियलों के उलट इसका हीरो कोई सूटेड बूटेड जेम्स बॉन्ड नहीं, बल्कि धोती कुर्ता वाला छबीला देसी नौजवान था। ये बासु चटर्जी साहब के निर्देशन का ही कमाल था कि जिसने भी इस देसी जेम्स बॉन्ड को एक बार देखा होगा, उसके दिमाग पर उसकी अमिट छाप पड़ गई होगी।
आप हैं कलकत्ते के जाने माने जासूस, उस भूत के बारे में कुछ तहकीकात करना चाहते हैं।
बॉलीवुड में उनकी आखिरी हिट फिल्म रही नाइनटीन एटी सिक्स में आई चमेली की शादी। अनिल कपूर और अमृता सिंह स्टारर ये फिल्म आज भी दर्शकों के मन मस्तिष्क पर एक खूबसूरत याद के तौर पर छाई हुई है।
तू जहाँ भी चलेगा चलूंगी, तेरा दुख दर्द मैं बांट लूंगी।
बासु चटर्जी साहब ने इसके बाद भी सन दो हज़ार ग्यारह तक हिंदी और बांग्ला फिल्मों व टीवी धारावाहिकों का निर्देशन किया, जिनमें शीशा, कुछ खट्टा कुछ मीठा और गुदगुदी शामिल है।
हर पल चाहे मेरा दिल तुमको ही देखा करो।
बाद के दिनों में उन्होंने वृद्धावस्था के कारण एक तरह से फिल्मों से संन्यास ले लिया था। चार जून दो हज़ार बीस को नब्बे वर्ष की आयु में उनका निधन हो गया। आज बासु चैटर्जी बेशक हमारे बीच नहीं है, लेकिन उनकी फिल्में व धारावाहिक हमेशा उनकी याद तरोताजा रखते हैं। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आपके पास बासु चैटर्जी साहब से जुड़ी कोई और जानकारी हो तो वह हमसे अवश्य शेयर कीजिएगा। अब दीजिए अपने होस्ट और दोस्त अभिषेक आनंद को इजाजत। नमस्कार।